रूद्र प्रियाग में सडक बनवाने की मांग को लेकर ग्रामेड और स्कूली बच्चे जिलादिकारी का र्याले में जोरदार प्रतशन कर रहे हैं दरसल अगस्तियो मुनी विकास खंड के उतर्स के ग्रामेड आज भी सडक ना होने की वज़ा से आठ किलोमीटर पैदल चलने के लिए मजबूर हैं उतर्सु गाउं के ग्रामेड लंबे संगहर्शों के बाद जिस सडक का इंतजार पिछले 20 सालों से कर रहे थे उस सडक का निर्मान कारे तो शुरू हो चुका है लेकिन वो उतर्सु गाउं को जोडने की बजाए गाउं की दो किरोमीटर उपर से बनाई जा रही है जिसे देख ग्रामेडों का गुस्ता फूट पड़ा देश आजारी के 70 साल बाद और उत्रक्षन राजय बने 20 साल का समय हो गया लेकिन आज भी कहीं गाउं ऐसे हैं जो सडकों से महरूम है और लगाता लंबे समय से ग्रामीड सडकों की मांग कर रहे हैं लेकिन ग्रामीडों की मांग को अभी भी अन्सुना किया जा रहा और रोजप्या जंपत का दरसो गाउं एक ऐसा गाउं है जहां आज भी ग्रामीड चार किमेटर पैडल चलते हैं स्कूल के पचचे चार कुमेटर पैडल चल कर स्कूल पहुंसते हैं तमाम जो रोजमर्र की जरूरते हो थी weren कर उनको पूर्ती करते हैं तो बहुत बड़ी समस्या पूरे गाउं में बनी वी है सड़क को लेकर तो लम्मे समय से मांग चल लेकि गाउं को सड़क से जोड़ा जाए इसके लिए कहीं बार सरवे भी हो चुका है और PMJSY के तहत गाउं को सड़क से जोड़ा जाना था लेकिन अब बताय जा रहा है कि कारवाई नहीं करती है तो हम अपना आंदूलन आगे भी चारे रखेंगे और जनर्दिकार मंच के अध्यक्ष होने के नाते हम ग्रामिनों के इस आंदूलन को पूर्ण समर्थन देते हैं और आगे भी जब-जब उन्हें हमारी आउशक्ता पढ़ेगी हम उनके साथ इस आ आखिर कमिया कहा रही है विवागी अधिकारी कुछ जवाब देने से बच रहे हैं साशन पर साशन और तक ग्रामिन जनता जा चुकिए लेकिन कोई सुनने वाला नहीं है यह आज की समश्या नहीं है आज हम सत्तर साल आजादी के हो गए और आज भी चार किलोमेटर उत्रस जाना पड़े तो इससे बड़ा दुर्वाग्य पूर्ण प्रश्न कुछ नहीं है आज यह बच्चे यहां सड़कों पर आये हैं यह सासन को यह चेताने आये हैं कि कैसे हम सुरक्षित हैं आज हमें चार किलोमेटर अपनी सिक्षा के लिए जाना पड़ रहा है यह सामने द ग्रामिडों को रोज मर्रा की चीजें मलाने के लिए आठ किलोमेटर पैदल जाना पड़ता है जबकि सबसे अधिक परिशानी बिमार गर्भवती महिलाओ और स्कूली छात्रों को उठानी पड़ती है तो छोब चार किलोमेटर चलना पर रहा है जब जंगल के रास्ते से जाते हैं वहां हमें रास्ती में स्वार विख रवी कभी कभी मेते हैं और हमें क्लास हमें हमारी कभी-कलास भी कभी ठोड़ता है वहीं आक्रोशत ग्रामेडों की इस मांग पर जिलाधिकारी मंगेश घडियाल ने कहा कि जो अलायमेंट स्विकृत हो गया जिसे बदलना संभव नहीं लेकिन जिला योजना में ग्रामेडों को लिंक मोटर मार्ग से जोड़ा जाएगा विवागी अधिकारी उसे ये बात कही होती तो हो सकता उनके गाउं से उपर के सड़क आती है लेकिन इस इस्तिती में PMJSY के सड़क के अलायमेंट को चेंज करना संभव नहीं होगा लेकिन ये दिक गाउंवालों को सड़क से बुरी ज़्यादा पड़ेगी तो हम लोग जिला योजना में उनको लिंक रोर से लागानवित कर सकते हैं सड़क जैसी बुनियादी सुवधा से हर गाउं को जोड़ना इस राज्य की मूल धारना है लेकिन उतरसु गाउं के लोगों को 19 साल बाद भी सड़क नसीब नहीं हो पाई अब देखना होगा कि उतरसु गाउं सड़क से कब तक जुड़ पाता है बरहाल जिला अधिकारी के द्वारा आश्रवासन के बाद ग्रामिडों ने आंदोलन खत्म कर दिया पंजाब के स्री टीवी के लिए रूदर प्रयाग से भुपेंदर भंडारी की रिपोर्ट